खवर खन्योद धाना थाना श्वेतर से जहांगराम चमरोवा के रहने वाली 27 वर्ष महिला राम मुर्ति केवट पत्नी देवेंदर केवट गाउं के ही आशिक शेर सीह लूधी उम्र 28 वर्ष के साथ फरार हो गई फरार महीला के पती देवेंदर केवर द्वार बताया गया है कि सप्रेल को सुबह पांच बजे मेरी भेस को गई थी मैं जिसे ढूंडने गया था जब मैं घर वापस आया तो मेरी पत्नी और बच्चे नहीं मिले जिनको मैंने गाउं में सभी जगर पता किया पर नहीं मिले फिर मैंने खन्यताना थाने जाकर गुमचूदगी का मामला दर्श कराया है कर रात मेरी साली का फोन आया तो उसने मुझे बताया कि दीदी दोनों बच्चों को लेकर गाउं के ही शेर सीहन लोधी के साथ भाग गई है जब मैंने गाउं में जाकर शेर सीहन लोधी का पता लगाया तो पता चला कि उसी दिन से शेर सीहन भी गाउं से फरार है और उसका भी फोन बंद आ रहा है जब उक्ता यूवक शेर सिहां के परिजिनों से बात की तो उन्होंने पता नहोंने कब बताया इस सÎ मुझे शख है कि मेरी पत्नी को घाओं का रहने वाला शेर सिहां लोधी प्रयाम प्रसंग के चलते दोनों बच्चों को वह मेरी पत्नी को अपने साथ बगा कर ली गया है महीं पती का कहना है कि पहले भी ऐसी गटना हो चुकी है जब मैं पूरे में काम करता था तब भी शेर सिहने मेरी ससुराल में पत्नी के पास आता जाता रहता देविंद्र केवड़ गिराम चमरगो मंजरा रुकावन पहाड के पास में रहते हैं यह मौ मामला यह है कि मेरी भी गाव है कितने तारीक तारीक सेcharug को दो बच्चे है एक लड़की लड़का इस बचरों कि उसके पास साल स्य मी पे पटनी के लेकिन उसने भेच शुर दिया तो मिर्थ को ढूरने के लिए द्युविश्स ता मि스 शुर्व mir लिया था थी तो में बापस आया बारा। एक बज़ तक घर पे। घर पर बापस आया तो नहीं वेली हुआ तलास की हर जगा है, हर जगा लेकिन साली को मैंने रात को फूण किया था तो बोली पहले मेरी भीबी भाग गाई थी उसी के चक्कर में हमारा दोनों का ढजगा लगा था शाल तुम भार रहते देटेख सह मेंने तो मेरे इधर आता ता ओड़ जी थी इधर यह आता था था दस देन में पार था तो । इसको इना आन रहता हो छी आज का अपकर संदे पूरा संदे और उसको सब्स को मालूम है के सेरषिंग हुआ की पता है तो थे आकर साथ चले गए कि और में बहाँ याटक ब्हुत को किया हो हमारी क्या गल्थी है हम क्या करें लेकिन हम क्या कर खर्णाधाना से मुकेश प्रजापती की यह रिपोर्ट